नमस्का सद्यात्रा न्यूच में आप सभी का स्वागित है मढ़े में लगी आग 33 बचू जलकर हुए खाग सच्चा याई सामने मिर्जापुल जन्वति के वड़री थाना अंतरगत क्रामसुबा भरपुरा में बीती रात अबुझाल में लगी आग 28 बकरिया और चार पड़िया और पाड़ा जलकर खाक हुगए आपको बता देगी भरपुरा निवासी नजीर अपनी सभी बकरियों भैंस को मढ़े में बाद रखा था रात के लगबग एक बज़े आग लगने से लोगों को पता चला जब तक आग पर काबू पाते तब तक 128 बकरिया और चार पड़िया पड़वा जलने से मृत्य हो ग मामला पूरे जनपत में आग के तरफ फैल गई उबजिल अदिकारी सदर चंद्रबान सिंग चेत्रा अदिकारी सदर सलेश्द्रिपाठी नैप तसिल्दार योंग फारेंसिक टीम थाना पड़ड़ी प्रभारी पहुँचकर जाज परताल किये हालांकि अधिक संक्या में पसुकी मौद से पूरे गाउं में मातम छा गया है सबसे बड़ा प्रस्नी यह है कि आग लगी तो लगे कैसे सासन पसासन मामले की च्छान बीन में जुट गई है परिजनों का रोरोकर बुरा हाल है सद्यादर नियूस से आस्तु सर्मा की खास कबर धन्यवाद अब को बता दे कि ठंड का मौसम है पसुपालक ने सभी जानौरों को अपने एक जो यहां दिख रहे है आप सामने इसी मढहे में उन्होंने बाद रखा था और कल रात को एक बजे तीन लोगों के द्वारा बताया जा रहा है सुत्रों की जानकारी मिल है कि तीन लोग आये और यहां पे कुछ डिजल या पे ट्रोल छिलक करके इसमें आग लगा दिए जैसे ही पसपालक को आग की पता लप्टे दिखाई दी ततकाल जो है पसवो को छोड़ना चाहा लेकिन आग इतनी भयालक थी कि एक भी जानवार को बचा नहीं इतनी रात यह सूचना मिले कि थाना पढ़णी शेद्र के ग्राम भरपुरा में नजीर के मड़ई में आग लग गई जिसमें उनकी बकरियां जलकर मर गई तुछ घायल हुई है मैंने गटनास्थल का दिरिछण किया है यह पता चला कि 28 बकरी मरी है उसमें और पांच पढ़िया पढ़वा मरे है इसके साथ ही 25 और बकरियां घायल है और 4 भैसे घायल है इस संब्द में नजीर एहमत के द्वारा अरीर देने पर अग्रिम कारवाई है तो थानत देश को निर्देशित किया गया है गटनास्थल पर नजीर भी हलके फुलके घायल नजर आये है उनकी मत्थे पर हलका से जला है पशूर्ची कित्सा अधिकारिया और उनके संब्द टीम वहाँ पर घायल जंवरों का इलाज कर रही है शेस अग्रिम विदिक का रवाई की